देखो आज हम अपने primary decomposition theorem का last part करेंगे लेकिन इसको करने से पहले हम कुछ सीज़े समय देखते हैं देख अगर एक कोई भी मेट्रिक्स देर के हमारे पास इस टाइप की तो इसकी characteristic क्या होगी क्योंकि सारे element दाइगनुस प्रेजेंट है तो इसकी characteristic polynomial होगी x-2, x-3, x-4 का स्के है तो हमारे पास ऐसे होता है कि अगर मानलो हमारे पास यह minimal हमें यह पता देखा करक्रिक्रिस्टिक polynomial है अगर characteristic polynomial में हमारे पास polynomial है जो irreducible है irreducible polynomial तो एजिटी जा जाते है minimal की अंदर ठीक है और जो हमारे पास और बाकी मानलो इसकी पावर 2 है 3 है 4 है तो उसके बाद हम अगर block matrix बन रही है तो उसके अंदर हमें जो एक ही minimum निकाल लेंगे वो क्या होगी LCM हो जाएगी इस block की जो minimal आई है और इस block की या प्रूब करके दिखाना हमें लास्ट पाट यह प्रूब करके दिखाना जो minimal polynomial होगी TI's की वो FIXLI होगी वेरिया तो TI क्या है T over V तो देखो finally we prove that a minimal polynomial of T on VIE is this अब यह करता है कि हमें प्रूब करके दिखाना है कि जो हमारे पास T की minimal polynomial होगी over VIE वो क्या होगी FIXLI that is हमें यह प्रूब करके दिखाना है कि T हमारे पास इस polynomial को satisfy कर रहा है T के लिए TI के लिए ठीक है भी this implies यहां से यह हो गया इसका मतल़ टी है हमारे पास satisfy कर रहा है इस polynomial को मैंने माल लिया कि HIX कोई भी minimal polynomial किसकी TI की अब minimal है और कोई यह कोई other polynomial है तो हमें पता है minimal polynomial हर एक polynomial को क्या करती है divide करती है आप देखो FIX कैसे हमारे पास irreducible है so HIX must be of the form अब वो कह रहा है कि वो इसको divide कर दिया और हर एक FIX कैसा है irreducible है तो HIX को किस फोर्म कोना पड़ेगा हमारे पास FIX TI लेकिन इसको पर condition है जो TI की value होगी यह तो वन होगी यह वन से बड़ी होगी लेकिन लाइसे कह रहे कि छोटी तो मैंने HIX को माल लिया वो क्या है FIX TI और वो कहता है V क्या हमारे पास direction में किसका V1 V2 VK का है FIX TI क्या है minimal भी हमने प्रूब करें क्यों क्या लेकर चले थे जो है एक्स है वो TI की minimal है तो FIX TI किसकी minimal होगी TI की हमारे पास ठीक है यह फिर T1 VI के लिए अब वो कहता है कि तो T की minimal प्रूब मिल क्या होगी वो LC हो जाएगी जितनी भी हमारे पास यह पूल में F1 X T1 F2 X T2 FK X T के इन सब पर क्या होजएगी तो जो हमारे पर T की minimal प्रूब में वो इन सब पर क्या होजएगी LC तो मैंन हमारे पास I not equal to J लें तो HX हमारे पास क्या है था अभी HX हमारे पास आ गया क्योंकि हमारे पास इन में से कुछ भी कॉमन नहीं है कुछ भी कॉमन नहीं है तो पूरी की पूरी एज़िटी जिए को मना जाएगी F1 X T1 FK X T के जैसे हमारे पास X-2 X-3 हमारे पास क्या थी द तुमने दिखा ते एक है एक यह मीनिमल है और एक तुमने दिखा दी एक पासित है लेकिन हमें पता है मिनिमल पॉल में तो यूनिक होती है तो इसका मतलब क्या जागा हर एक जो एलाइई हो ठी आए-क बढ़र हो गया वन जो I को यह वैलिया बढ़ी है एक्वल है कि से छो कच्छूज पूर्च शॉर्ट